नमस्कार R9 TV देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ पूजा सबसे पहले तो आप सभी को जनमास्टमी की डेरो शुपकामनाय डेरो बधाई आज जनमास्टमी का पावन अफसर है और ऐसे में R9 की टीम पहुँची है नौइडा के स्कॉर्ण टेंपल में आप देख सकते हैं कि यहां पे पूरा कृष्ण रंग में डूबा हुआ है पूरा यहां का जो बहौल है और मंदिर को कितनी खुबसूरती से सजाया गया है तो नौइडा का इसकॉर्ण टेंपल जहां हर साल कृष्ण जनमास्टमी को बड़ी ही धूमधाम के साथ मनाया जाता है यह एक नौइडा का एकलोता ऐसा मंदिर है जहां कृष्ण जनमास्टमी के आउसर पर भारी संक्या में बारी तादाद में यहां पे श्रधालू आते हैं कृष्ण की पूच आर्चना करते हैं और वैसे भी जनमास्टमी का वसर है और ऐसे में आप देख सकते हैं कि यहां पे कितनी ज्यादा संक्या में लोग है और मंदिर को कितनी खुबसूरती से सजाय गया है आप ज़रा एक नजर डालिए कि यहां पे लाइटिंग कितनी पूलों से सजाय गया है पूरा का पूरा जो यह मंदिर है वो कृष्ण रस में डूबा नजर आ रहा है मंदिर का हरे कोना बेहादी खुबसूरत लग रहा है और वैसे भी कहा जाता है कि कृष्ण जनमात्सव को एक तहवार की तरह से मनाया जाता है इस दिन का इंतिजार बेसबरी से लोग करते हैं पूरे साल इंतिजार करते हैं कि कृष्ण जनमात्सव का अपने आप में बहुत जाता महत्व है मंदिर का हरे कोना बेहदी पावन नजर आ रहा है और सबसे खास बात इस मंदिर की यह है कि यहाँ पे हमेशा भीड रहती है कृष्ण जनमात्सव को लेकर यहाँ पे रात में लोग जगते हैं कृष्ण का जन्म करवाते हैं पूचा पाट करते हैं गीत काते हैं नाच गाना बजाना करते हैं सबसे खास बात इस मंदिर की यहाँ पे यह है कि इतना जादा यहाँ पे भीड़ होता है उसके बावजूद भी यहाँ पे सुरक्षा के जो इंतजाम है वो बहुत बुखता है लोग खुशी-खुशी अपने परिवार के साथ फ्रेंट्स के साथ आते हैं दर्शन करते हैं औ तो चलिए आपको अंदर लेके चलते हैं और दिखाते हैं कि अंदर का मोहल कैसा है किस तरीके से क्रिश्व रस्में लोग यहाँ पे डूबिन नजर आ रहे हैं जर्मास्वी का पावन असर है और ऐसे में जितने दिश्रत धालू मंदिर तक आते हैं उनकी बस एक इक इक्षा यही रहती है कि बस एक नजर श्रीक्रिश्र के दर्शन हो जाए तो चलिए सबसे पहले आपको दिखाते हूं कि इस मंदिर में श्रीक्रिश्र जी का जो वस् यह देखिए मेरे सामने श्रीक्रिश्र जी इसी के दर्शन के लिए लोग यहां पे दूर दूर से चले आते हैं श्रीक्रिश्र और राधा बेहती खूबसुरत नजर आ लिए श्रीक्रिश्र जी को बहुती खूबस इसी के दर्शन के लिए लोग बहुत दूर दूर से चल इसे के दर्शन के लिए बहुत दूर दूर से आते हैं और चुला एक नजर ये देखिए कि यहां पर कितनी कितनी ज्यादा संख्या में लोग यहां पर आए हैं दर्शन करने के लिए लाइन लगी हुई है बहुत दोड़ से दूर आ रहे हैं लंबी-लंबी लाइने हैं कतारों पर लोग लगे हुए हैं और अपनी बारी का इंतजार कर रहे हैं मुर्ली मनोहर कहें माखन चोर कहें नंदलाला कहें या कुछ भी कहें श्रेक्रिष्ण के हर नाम बेहदी प्यारे लगते हैं श्रेक्रिष्ण के वैसे तो 108 नाम है और उनके सारे के सारे नामों की जो सुन्दर्ता है जो खुश्बू है वो श्रेक्रिष्ण के हर रूपों में देखने को मिलती है और वैसे भी जनमास्टमी का अफसर है और ऐसे में श्रेक्रिष्ण के हर रूप का दर्शन करने के लि कि लेक्यारे हैं कि वो जानते कि श्रेकृष्ण सभी की इक्षा सभी की मुरादे पूरी करते हैं तो जनमुद वहुट खास होता है और वयसे भी श्रेकृष्ण के जनमुद्शाब का ऊसर है तो यह जनमास्ट में भी बेहत घास माना जाता है क्यामरपमसन राहुल के साथ मैं पूजा आर नाइन टीवी नॉइडा